आज आप लोगों ने भी पढ़ा होगा बड़ा खुलासा हुआ और दिल्ली पुलीस ने अपनी चार्जशीट में छे खिलाडियों और नौ अन लोगों की गवाही और साक्षियों के आधार पर चार्जशीट में भाजपा सांसद और कुष्टी संग के अध्यक्ष कारवाई कराने का कोट से आवाहन किया है कि आपकी जानकारी के लिए यहां पर बताना जरूरी है कि ब्रिजभूशन सिंग भाजपा सांसद पर धारा पासो छे आपराधिक धंकी 354 महिला की लज्जा और शीलता को भंग करना 354 यौन उत्पिण 354 दी पीछा करना जैसी ध इस चार्ज शीट के अनुसार 108 लोगों से बात की पुलीस ने जिसमें से 15 लोग जिसमें रेसलर्स है रेफरी है कोचेज है ने गवाही दी और उसमें यौन उत्पिणन दराने धंकाने जैसे संगीन आरोप लगाए लेकिन विडंबना सबसे बड़ी यह है कि दिल्ली पु ओवर्साइट कमिटी के सामने भी लगाई थी आपकी याद ताजा करने के लिए बता दूँ कि जनवरी 2023 में सरकार में छे सदसी ओवर्साइट कमिटी गठित करी थी जिसकी अध्यक्षता उत्कृष्ट मुक्यबाज श्रीमती मेरी कौम ने करी थी उन्होंने फरवरी के द उन्होंने ब्रजभूशन सिंग के खिलाफ उठे आरोपों पर मानो आख मुंदली एक आपती नहीं जताई और पुलीस कारवाई तक की कोई मांग नहीं की और जैसा कि सर्वविधित है कोई कारवाई ना होने पर ओवर्साइट समिटी से पूरी तरह से विश्वास हिल जा और उस दोरान उनको गालियां दी गई उनके साथ हाथा पाई की गई उनको सडकों पे घसीटा गया उनके सीनों को रौंदा गया और यहां तक कि जब उन्होंने ठक हार कर अपने मेडल गंगा में बहाने की बात करी तो इस सरकार ने अपील नहीं करी कि ऐसा ना किया जाए पर या अब चार्ज शीट तर savoir या में संगीर आरो पाने के बाद साक्षों क्या अधार पर बनी इस चार्ज शीट के बाद भी सरकार मौन रहेगी क्या अभी भी प्रधान मंत्री कुछ नहीं बोलेंगे क्या अभी भी महिला बाल विकास मंत्री स्मृति इरानी अपना मुँ तभी खोलेंगी जब राहुल गांधी के खिलाफ विशुगलना रहेगा क्या खेल मंत्री अनुराग गोली मारो ठाकुर तभी नारे लगाएंगे जब दिल्ली में दंगे कराएंगे इस चार्डशीट पर कोई कुछ नहीं बोलेगा क्या अभी भी संग्रक्षा ब्रजभूशन शरण सिंग को दिया जाता रहेगा क्योंकि असलियत यह है कि अगर जरा सा भी नैतिकता रत्ती भर नैतिकता इस सरकार में इस द नहीं दो बार नहीं लगतार भारतिय जन्तापाटी नेताओं सरकार और प्रदान मंत्री का संगरक्षन आरोपी को मिलता है इस देश की बेटीयों के विरुद तो इस मंच से हमारे प्रदान मंत्री से बहुत ही चंद कुछ सवाल है हमारा पहला सवाल तो वही है जो यह सवाल पूरा देश सोच रहा है महिला खिलाडियों के खिलाफ यौन शोशड के मामले पर प्रधान मंत्री चुप क्यों है उन बेटियों के मामले पर जिनको उन्होंने अपने घर की बेटी कहा उन खिलारियों के मामने पर जिनके साथ उन्होंने फोटो खिचवाने में मिनिट भर भी देरी नहीं करी प्रधान मंत्री इस पर मौन क्यों है प्रधान मंत्री अपने चहेते सांसद ब्रजभूशन सिंग को पाटी से कब निकाल फेकेंगे ये सवाल आज देश पूछ रहा ह आज देश पूछ रहा है कि भाजपा, सांसद और कुष्टी संग के जो अध्यक्ष है ब्रजभूशन सिंग उनकी गिरफतारी कब होगी क्यों इतनी छूट मिली हुई है उनको और अंत में मोधी जी आपकी सरकार ब्रजभूशन सिंग को संग्रक्षर देना कब बंद करेगी कि विकोज यहां पर वस्तुत हस्तिती यह है कि यहां पर देश का विपक्ष आपसे सवाल नहीं पूछ रहा है आपका टेस्ट आपका परीक्षण इस समय देश की बेटियां करना चाहती है क्या नैतिकता है जरासी भी आप में और आप क्या कीजिए ब्रजभूशन शरण स सेंग कभी एक टीवी चानल पर कभी दूसरे टीवी चानल पर कूद कूद कर अपनी बात करते हैं उनको प्लाटफॉर्म देना बंद कर दीजिए वह आरोपी है और बहुत संगीर आरोपों से खिरे हुए आरोप सेक्श्वल मिसकॉंड़क के है यौन उत्पिरन के आरोप है और यह आरोप इस देश की सबसे होनार बेटी होने लगाए है यह वही प्रजभूशन शरण सिंग है जो कहते थे मेडल जो है वो टके के दाम बिक रहे हैं लड़किया खेलना नहीं चाहती है लड़किय साक्ष सामने आएंगे लेकिन एक सच ये भी है कि सरकारें नेतिकता और मर्यादा से चलती है और जब भाजपा का एक संसद इतने संगीर आरोपों से घिरा हुआ है उसको संसद में बैठने की अनुमती नहीं होनी चाहिए और यहाँ पर मर्यादा और नेतिकता का दुबार कारण समझ में आते हैं एक सरकार का की नेतिकता पूरी तरह से मर चुकी है अगर सरकार के अंदर नेतिकता होती तो नरसंगार के मुख्य अभ्यूक्त का पिता इस देश का ग्रहराजमंत्री नहीं होता अगर सरकार के अंदर नेतिकता होती तो जिस व्यक्ति के खिलाफ उनके खिलाफ जो आरोपी है जो अत्याचारी है लगाक्तार उनके साथ खड़ी रहती है और दूसरा कारण थोड़ा राजनेतिक है दूसरा कारण अमित्शा जी और योगी जी के बीच की जो खीचतान है जो उत्तर प्रदेश की राजनेति को फॉलो करते हैं उसका सीधा अच्छा है समझने वाले समझ गए कहने वालों ने कह दिया सुप्रिया जी मेरा सवाल ये है कि इस पूरे मामले में दिल्ली पुलिस की विश्वस्नियता पर पहले दिन से सवाल उठता रहा है अब चुकि चार्ट सीट में जो सब बाते सामने आई है आपको लगता है दिल वात्रण प्रद्दान मंतरी जी अपना राजिति लग करा रहे थे तो बेटियों को सडकों पर यहीं दिल्ली पौलिस घसीट रही थी यहीं दिल्ली पुलिस है जो कभी पॉक्सों पर इदर कभी गिरफतारी होनी चाहिए थी, लेकिन पूरी तरह से ब्रिजभूशन सिंग को प्रोटेक्ट किया गया, उनसे पूर्षताश भी तब करी गई, जब विपक्ष हावी हुआ, जब लोग हावी हुए, जब लोगों ने सवाल पूछना शुरू किया, तो दिल्ली पुलीस की जो अमिच शाजी को रिपोर्ट करती है, अपना असली चाल चरितुरों चहरा काफी हद तक दिखाया हुआ है, एनी अधर क्वेस्टिन्स?